Good morning seventh class. बेटा आज हम अपने जीके का ट्वेंटी थर्ड लेसन कर रहे हैं, नो ओवर कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में आपने ऑलरेडी एसएसटी वगैरह में भी पढ़ा हुआ है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो one of the longest constitution है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा हमारा जो इंडिया है वो इंडिपेंडेंट हुआ था 1947 में, और जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इफेक्ट में कब आया था 1950 में। तो ये one of the longest written constitution भी है। तो स्टार्ट करते हैं। The constitution of India is the supreme law of India. It is the longest written constitution of any foreign country in the world. तो आपको नीचे कुछ फैक्ट्स दिए हैं जिनको आपको बताना है। First of all, who is known as the father of the Indian constitution? कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उनके फादर जो है किसको बोला जाता है? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या बी आर अंबेडकर? तो right option is B R Ambedkar. B R Ambedkar जो है उनको हम जो है फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं। When did the constitution of India come into effect? सबको पता है 26 जनवरी 1950। इसकी तो ऑप्शन की भी नीड नहीं है। नेक्स्ट है, what is the total number of union territories? Total number of union territory जो प्रेजेंट हैं बेटा वो नाइन हैं। पहले एट थी लेकिन अभी चेंज हुआ है तो there are nine union territories. Next है, how many schedules are there in the Indian constitution? कितने शॉर्ट शेड्यूल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन में? ट्वेल्व। नेक्स्ट है, हु डिक्लेयर फाइनेंशियल इमरजेंसी? कि फाइनेंशियल इमरजेंसी अगर कंट्री में डिक्लेयर करनी पड़ जाए तो वो कौन डिक्लेयर करता है? प्रेसिडेंट। नेक्स्ट है, which article is known as the heart and soul of the constitution? कौन सा आर्टिकल है जिसको हम heart and soul of constitution कहते हैं? Article thirty two. After that B part में आपको कुछ पिक्चर्स दी गई हैं जो member of constitution drafting committee के मेंबर्स थे, ठीक है। तो इन पिक्चर्स को रिकॉग्नाइज करना है आपने। तो जो फर्स्ट पिक्चर है ये है बी एल मित्तर, ठीक है। सेकंड जो है it's K M Munshi and third is Alladi Krishnaswamy Iyer.
बेटा जो लास्ट पिक्चर है इसको हम प्रॉपरली रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए, लेकिन मोस्ट प्रॉपरली ये मोहम्मद सदुल्ला की है। तो एक बार आप लोग भी कंफर्म करेंगे तब आप इसका नाम जो है राइट करना, ठीक है। तो ये अभी मैंने छुड़वा दिया है क्योंकि ये पिक्चर जो है रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए, तो एक बार आप लोग भी इसको खुद सर्च करना, ठीक है। मेंबर ऑफ कमेटी जो है सेवन कमेटी के मेंबर्स थे, उनमें से थ्री के नाम तो आपको लिखवा दिए गए, लास्ट वाला आप लोग खुद ज़रा देखोगे। मोस्ट प्रोबेबली ये मोहम्मद सदुल्ला है, लेकिन फिर भी एक बार आप खुद भी ट्राई करिए। मैं कंफर्म नहीं थी तो इसलिए मैंने इसको अभी ड्रॉप कर दिया। तो इजी सा चैप्टर था अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन, एक बार इसको अच्छे से पढ़ोगे और अपनी बुक्स में कंप्लीट करोगे। Thank you.